तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के हिंदी का चैप्टर नंबर वन पढ़ने वाले हैं, जो कि प्रतिपूर्ति के लिए है। मतलब कि आज के इस वीडियो में जो हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे ना, पहले ही मैं आप लोगों को बोल दे रही हूँ और पहले ही आप लोग ये बात अपने माइंड में फिट कर लीजिए कि इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं। अगर आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए हर एक पॉइंट को ध्यान से सुनते हुए और समझते हुए देख लेते हैं ना, तो मैं पूर्ण विश्वास दिलाती हूँ कि एक भी क्वेश्चन इस चैप्टर से आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे। जो भी क्वेश्चन पूछेगा आप लोग हंड्रेड परसेंट करेक्ट लगा कर आएंगे। तो चैप्टर वन है प्रतिपूर्ति में। देखिए ज़रा मेरी बात को आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। आप लोगों के 12th क्लास के हिंदी के बुक में, चाहे आप उर्दू के स्टूडेंट हो या फिर संस्कृत के स्टूडेंट हो, सभी को एक ही हिंदी का बुक पढ़ना है जिसका नाम है दिगंत, ठीक है ना। तो दिगंत जो हिंदी का बुक है क्लास ट्वेल्थ का, उसमें टोटल उनतीस चैप्टर है। तेरह चैप्टर गद्यखंड का, तेरह चैप्टर काव्यखंड का, ठीक है ना। और बचा तीन चैप्टर तो वो प्रतिपूर्ति के लिए है और उससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि गद्य खंड में जो टोटल तेरह चैप्टर है वो मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, यानी कि गद्य खंड भी कंप्लीट करा चुकी हूँ, ठीक है। और काव्य खंड भी कंप्लीट हो चुका है चैप्टर वन से लेकर और चैप्टर थर्टीन तक, ठीक है। अगर आप लोग वीडियो नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं प्लेलिस्ट का लिंक डाल दी हूँ, लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो ऑल चैप्टर का चैप्टर वाइज आप लोग को मिल जाएगा। हर एक वीडियो का आप लोग देख सकते हैं प्रत्येक चैप्टर का और हर एक चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हैं। तो बचा जो तीन चैप्टर है ना प्रतिपूर्ति में, बस यही मात्र तीन चैप्टर बचा हुआ है और उसमें से आज के इस वीडियो में हम लोग एक चैप्टर कंप्लीट कर लेने वाले हैं और दो चैप्टर बचेगा दो दिन में वो भी कंप्लीट, यानी कि बहुत जल्द आप लोगों का क्लास ट्वेल्थ का हिंदी कंप्लीट हो जाने वाला है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब आप लोगों को I hope समझ में आ गया होगा कि ये चैप्टर वन कैसे हो गया। प्रतिपूर्ति में ये चैप्टर वन है, गद्यखंड में एक से लेकर तेरह चैप्टर है, उसी तरह काव्यखंड में एक से लेकर तेरह चैप्टर है, तेरह तेरह छब्बीस हो गया और बचा तीन चैप्टर, तभी तो उनतीस होगा ना। तो तीन चैप्टर जो है ना, चैप्टर वन से लेकर चैप्टर थ्री तक वो प्रतिपूर्ति में है, उसी में का चैप्टर वन है ये, और दो चैप्टर और बचा हुआ है उसको भी कंप्लीट कर लेंगे। और कितनी बड़ी खुशी की बात है, ट्वेल्थ क्लास का हिंदी जो है ना आप लोग का बहुत ही पहले कंप्लीट हो जा रहा है, सोचिए। और वीडियो को आप लोग स्टार्टिंग में ही लाइक करके जोश मोटिवेशन बढ़ा दे, ठीक है, और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। So now without any delay let's go to start. Chapter number one का नाम है रस्सी का टुकड़ा। और ये जो चैप्टर है ना, इसको कहानी ही समझिए, मतलब समझिए कि ये कहानी है एक ऐसे शख्स की, एक ऐसे व्यक्ति की जो कि बेचारा बहुत ही ज़ईफ़ यानी कि बूढ़ा व्यक्ति होता है और वो एक किसान रहता है।
ठीक है, वो कोई भी गुनाह नहीं किया रहता है, यानी कि वो बेगुनाह रहता है, लेकिन भरे समाज में उसको दोषी साबित कर दिया जाता है। क्यों इस चैप्टर का टाइटल जो है ना रस्सी का टुकड़ा रखा गया? क्या इस कहानी का जो संबंध है किसी रस्सी के टुकड़े से है? तो बेशक है। पूरी कहानी क्या है मैं आप लोगों को एकदम ज़बरदस्त तरीके से बताऊंगी, एक भी पॉइंट नहीं छूटेगा और साथ साथ मज़े मज़े में हम लोग चैप्टर भी कंप्लीट कर लेंगे, पता भी नहीं चलेगा कि चैप्टर किस तरह कंप्लीट हो गया, क्योंकि कहानी ही इतनी मज़ेदार है ना कि मैं आप लोगों को क्या ही बताऊँ। स्टार्टिंग भी ज़बरदस्त है कहानी की, बीच में कहीं खुशी है कभी गम है, और फिर लास्ट में जो इस कहानी का मेन कैरेक्टर है उसका इंतकाल हो जाता है, उसकी मौत हो जाती है, तो फिर लास्ट में आदमी इमोशनल भी हो जाता है। पूरी कहानी ज़बरदस्त है, ठीक है ना। तो सबसे पहले इस कहानी के लिखने वाले जो है ना उनके बारे में समझ लेते हैं। लेखक जो है वो है गाई डी मोपासा, बहुत ही यूनिक नाम है, गाई डी मोपासा, ठीक है ना। इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स दिया गया है, वो समझ लीजिए और उसके बाद से मैं आप लोगों को कहानी बताऊंगी ही, ठीक है। तो इनका जन्म हुआ है 1850 ईस्वी को। गाई डी मोपासा का जन्म कब हुआ है? तो 1850 ईस्वी को, और मृत्यु हो गई थी अठारह सौ तिरानवे को। ये फ्रांस के रहने वाले थे, यानी कि ये फ्रांस के निवासी थे। और इन्होंने 20 साल की उम्र में, क्योंकि इनकी जन्म, इनकी पैदाइश जो हुई थी वो 1850 में हुई थी और 20 साल के बाद इन्होंने कहानी लिखना स्टार्ट किया, यानी कि 1870 से ये कहानी लिखना स्टार्ट किए थे और 1890 यानी कि 20 सालों के अंदर 1870 से लेकर 1890 के बीच में इन्होंने 300 कहानियाँ लिखी हैं और 6 उपन्यास, 3 यात्रा पुस्तक। यात्रा पुस्तक समझते हैं ना, यानी कि कोई लेखक जब यात्रा करने के लिए जाता है, कहीं किसी जगह घूमने के लिए जाता है, तो वहाँ के आसपास के माहौल को देखता है, वहाँ के प्रकृति को देखता है और वहाँ के सभी चीज़ों के बारे में लिख कर बता देता है, तो उसी को कहते हैं यात्रा पुस्तक, यानी कि उसका एक पुस्तक बना देता है, बुक बना देता है। तो इनकी 3 यात्रा पुस्तक है और एक कविता की पुस्तक प्रकाशित हुई है, ये याद रखना है। मतलब ये सारी चीज़ें जो है ना, इस ये सभी जो है ना गाई डी मोपासा की क्रिएशन है। 300 कहानियाँ, 6 उपन्यास, 3 यात्रा पुस्तक और एक कविता की पुस्तक जो है ना, ये सभी चीज़ें गाई डी मोपासा ने लिखा था और ये सभी जो है ना पुस्तक प्रकाशित किए जा चुके हैं, ठीक है ना। तो ये डिटेल्स हो गया, बस इतना ही डिटेल्स दिया गया है लेखक के बारे में। आई आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब चलिए कहानी में आप लोगों को एकदम स्टार्टिंग से बताती हूँ, एकदम ज़बरदस्त कहानी है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना, बिना स्किप किए, तभी आप लोगों को मज़ा आएगा कहानी सुनने में और समझने में। और बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, उसको ज़रा इग्नोर कीजिएगा आप लोग। कहानी मैं आप लोगों को चलिए बुक लेकर ही बताती हूँ, ठीक है ना। ये रहा आप लोगों का बुक। तो कहानी मैं स्टार्ट कर रही हूँ। देखिए ये कहानी स्टार्ट हो रही है गोदरविल नाम के जगह से। समझिए कि ये एक नगर है, ठीक है, गोदरविल नाम का एक जगह है। तो गोदरविल जाने वाली सड़क पर, यानी कि गोदरविल जगह पर जाने वाली जो सड़क है ना, गोदरविल जाने वाली सड़क पर किसानों और उनकी पत्नियों का सैलाब सा उमड़ पड़ा था। यानी कि जो गोदरविल जाने वाली सड़क थी उस पर किसानों और जितनी भी उनकी पत्नियां थी, सब ढेर सारे किसान थे और उनके साथ उनकी पत्नियां थी, उनका सैलाब सा उमड़ पड़ा था, यानी कि किसान और उनकी पत्नियों की ढेर सारी भीड़ मतलब सड़क से जा रही थी, ठीक है ना। ये सब उपनगर की ओर जा रहे थे, यानी कि गोदरविल की तरफ जा रहे थे, क्योंकि आज साप्ताहिक हाट था। क्यों जा रहे थे सभी लोग गोदरविल? क्योंकि गोदरविल में आज क्या था, साप्ताहिक हाट था, हाट लगा हुआ था, समझते हैं ना, बाज़ार आप यूँ समझते हैं, शहर वगैरह में लगता है बुध बाज़ार, हर एक सप्ताह पर साप्ताहिक हाट लगता है, बुध बाज़ार लगता है, कभी शनिवार को कभी रविवार को लग जाता है ना। बिल्कुल उसी तरह गोदरविल में भी एक साप्ताहिक यानी कि सप्ताह पर जो हाट लगता है ना, सप्ताह में लगने वाला हाट, वो लगने वाला था आज, साप्ताहिक हाट लगने वाला था, ठीक है ना। इसी वजह से जितने भी किसान थे और उनकी पत्नियां थीं वो एकदम सैलाब से उमड़ पड़े थे, यानी कि भीड़ पूरी लगी हुई थी सड़क पर और ऐसा लग रहा था कि सैलाब निकल रहा उस तरफ, बहुत सारी भीड़ लगी हुई थी। और सभी जितने भी किसान और उनकी पत्नियां हैं वो कहाँ जा रहे थे, तो गोदरविल जा रहे थे, ठीक है ना। पुरुष धीरे धीरे चल रहे थे, जितने भी पुरुष थे वो धीरे धीरे चल रहे थे, उनका शरीर झुका हुआ था, थोड़े से झुके हुए थे आगे की तरफ, और बायां कंधा कुछ उठा हुआ था, बायां जो है ना कंधा वो कुछ उठा हुआ था और दायां कंधा थोड़ा सा धस-, धंसा हुआ था। ये तो पुष्पा स्टाइल हो गया, ठीक है ना, तो समझिए कि उसी तरह से है। और टांगे ऐठी हुई सी थी, खेतों पर कड़ी मेहनत ने उनका ढांचा ही बिगाड़ दिया था। किसान बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो ये खेतों में, खेतों पर कड़ी मेहनत करने की वजह से उनके शरीर का जो ढांचा है ना वो बिगड़ गया था, थोड़ी आगे की तरफ वो झुके हुए थे, बायां कंधा उठा हुआ था, दायां कंधा धंसा हुआ, पैर थोड़ा मुड़ा हुआ, ठीक है। उनके नीले रंग की कमीज़ों पर कसकर माड़ लगाया गया था जो धूप पड़ने से चमक रही थी। देखिए पहले ना जितने भी लोग थे वो पहले सरफ और साबुन नहीं हुआ करता था, डिटर्जेंट वगैरह नहीं हुआ करता था, ना ही हैंड वाश था। पहले के ज़माने में लोग माड़ से कपड़े की सफाई किया करते थे, ठीक है ना। तो वही बोला जा रहा है कि जितने भी पुरुष हैं उनके नीले रंग की कमीज़ों पर कसकर माड़ लगाया गया था। माड़ समझते हैं ना आप लोग, चावल पका देने के बाद उससे जो पानी बाहर निकाला जाता है ना उसी को कहते हैं माड़। बचपन में आप लोग खाए भी होंगे माड़ भात, गांव देहात में बहुत ही फेमस होता है। सब्जी ना रहे सिर्फ माड़ निकलता है चावल से, तो चावल को माड़ में डाल दो और उसी से खाओ माड़ और भात, भात बोला जाता है गांव देहात में। वैसे तो ये काफ़ी फेमस होता है गांव देहात में और मैं भी इस चीज़ का मज़ा ली हूँ, मतलब कि मैं भी खाई हूँ। आप लोग खाए हैं कि नहीं कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो वही बोला जा रहा है कि उनके नीले रंग की कमीज़ पर कसकर माड़ लगाया गया था और जिससे क्या हो रहा था, धूप पड़ रही थी जब उनकी कमीज़ों पर, तो कमीज़ें जो है ना चमक रही थी माड़ के वजह से। गन्ने और कफ पर सफ़ेद कढ़ाई कमीज़ें माड़ की वजह से ऐसी फूली हुई थी जैसे गुब्बारा उड़ने के लिए तैयार हो। बाहर से थोड़ी नॉइजिंग आ रही है, आप लोग थोड़ा इग्नोर कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा नॉइजिंग आ रही है, अब क्या ही किया जा सकता है। आप लोग कहानी को एकदम ध्यान से और शांति से सुनिएगा। अभी कहानी में बहुत जल्द मोड़ आने वाला है। कैसे रस्सी के टुकड़े की चर्चा हो जाती है इसमें और किस तरह से कहानी जो है ना एक नया मोड़ ले लेता है, ये आप लोगों को अभी पता चलेगा। तो जैसा कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि जितने भी कढ़ाई वाले, सफ़ेद कढ़ाई वाले कमीज़ें हैं उन पर मार लगी हुई थी और मार की वजह से वो ऐसे फूले हुए थे जैसे गुब्बारा उड़ने के लिए तैयार हो, यानी कि उनकी कमीज़ जो है ना पूरी तरह से फूल गई थी, ठीक है, जैसे कि गुब्बारा हो, और हर गुब्बारे से एक सिर, दो बाहें और दो पैर निकले हुए थे, ठीक है ना। कुछ लोग गाय या बछड़े को रस्सी से पकड़े चले आ रहे थे। कुछ लोग जो थे गाय अप-, अपने गाय या फिर बछड़े को रस्सी से पकड़े हुए चले आ रहे थे और पीछे पीछे चल रही उनकी बीवियां डंडे से पशुओं को हाँक रही थी। उनकी जो बीवी थी वो भी पीछे पीछे चल रही थी और डंडे से क्या कर रही थी, पशुओं को हाँक रही थी। उनके हाथ में बड़ी बड़ी टोकरियां भी थी जिनमें से मुर्गी, मुर्गे और बत्तखें झाँक रही थी। उनके हाथ में एक बड़ी बड़ी टोकरियां थी जिसमें क्या रखी हुई थी, मुर्गे, मुर्गियां और बत्तखें रखी हुई थी। क्यों? साप्ताहिक हाट लगने वाला था तो वो उस हाट में ले जाकर बेचते, बेचने के लिए वो मुर्गे मुर्गी वगैरह रखे थे लोग, ठीक है ना। साप्ताहिक हाट में क्या खरीदा ही जाता है ना, सामान लेन मतलब खरीदा जाता है, बेचा जाता है, यही सब होता है। तो ये कुछ लोग खरीदने मेला मतलब मेला ही की तरह समझिए, इस हाट में कुछ लोग हाट से खरीदने के लिए जा रहे थे और कुछ लोग हाट में बेचने के लिए जा रहे थे सामान को, ठीक है, जानवरों को। वे अपनी पत्नियों के अपेक्षा अधिक तेजी, वे अपने पतियों की अपेक्षा अधिक तेजी और जीवंतता के साथ चल रही थी। ये दुबली पतली औरतें छोटे से शाल में लिपटी हुई थी। देखिए जितनी भी पत्नियां थी ना वो अपने पति की अपेक्षा तेजी से चल रही थी, ठीक है ना। ये दुबली पतली थी औरतें और छोटे से शाल में लिपटी हुई थी, छोटा सा शाल था, ठीक है। उनके सिर पर एक सफ़ेद कपड़ा बंधा हुआ था। जितनी भी पत्नियां थी, औरतें थी, उनके सिर पर एक सफ़ेद कपड़ा बंधा हुआ था और जिसके ऊपर से उन्होंने एक टोपी लगा कर रखी हुई थी, ठीक है। तभी पास के एक घोड़ा गाड़ी निकली, पास से एक घोड़ा गाड़ी निकली जिसमें दो पुरुष अगल बगल बैठे थे और गाड़ी के निचले हिस्से में एक औरत दोनों किनारों को कसकर पकड़े हुए थे ताकि हिचकोले खाती गाड़ी से गिर ना जाए। यहाँ पर बोला जा रहा है तभी क्या हुआ, एक तभी पास से एक घोड़ा गाड़ी निकली जिसमें दो पुरुष बैठे हुए थे, अगल बगल में बैठे हुए थे और बीच में एक औरत बैठी हुई थी, दोनों किनारों को पकड़े हुए ताकि वो मतलब हचका, यहाँ पर क्या लिखा जाए, हिचकुले खाती, यानी कि जब गाड़ी, गाड़ी जब चलती है और ठोकर आती है तो ठोकर लगने की वजह से वो औरत गिर ना जाए, इसी वजह से वो बीच में बैठी हुई थी और दोनों किनारों को कसकर पकड़ी हुई थी, ठीक है। गोदरविल के चौराहे पर लोगों की भीड़ लगी हुई थी। अब गोदरविल के चौराहे की बात की जा रही है। गोदरविल पहुंच जाने के बाद जो चौराहा था वहाँ पर लोगों की भीड़ लगी हुई थी। इंसान और जानवर इस भीड़ में मिले हुए थे, इंसान भी थे, जानवर भी थे।
जानवरों के सींग, अमीर किसानों की बड़ी बड़ी टोपियां और महिलाओं के स्कार्फ दूर से ही नज़र आ रहे थे। बिल्कुल सही बात है, जानवरों के सींग दूर से ही नज़र आ जाएंगे और जो बड़े बड़े अमीर लोग थे वो टोपियां लगा कर रखे हुए थे और महिलाओं ने स्कार्फ बांधी हुई थी, तो ये जो है ना दूर से ही नज़र आ रहे थे। ठीक है, यहाँ का माहौल कोलाहलपूर्ण था जिसमें कभी कभी किसानों की तेज हंसी अट्टहास गूंज उठते या फिर किसी दीवार के साथ बंधी गाय का रंभाना सुनाई देता। यहाँ पर बोला जा रहा है ये माहौल जो है ना कोलाहलपूर्ण था, मतलब सभी वहाँ जो है ना चारों तरफ से आवाज़ ही सुनाई दे रही थी, कभी किसानों की तेज हंसी की आवाज़, कभी दीवार से बंधी गाय की आवाज़, ठीक है ना। इन सबसे अस्तबल मवेशी और गोबर भूसे और पसीने की गंध फूट रही थी। अब जहाँ हाट लगा हो और वहाँ पर इंसान जानवर मिक्स हो, इंसान और जानवर की पूरी तरह से भीड़ लगी हो, तो वहाँ पर गंध तो ऑब्वियसली बात है कि होगी ही होगी। मवेशियों और गोबर भूसे और पसीने की गंध फूट रही थी वहाँ पर उस हाट में। मनुष्य और पशुओं की एक अजीब सी गंध पूरे वातावरण में फैली हुई थी जिससे किसान भली भांति परिचित होते हैं। ब्रौत का मौत्र होशेकम अभी अभी ही गोदरविल पहुंचा था। यहीं से कहानी मोड़ लेती है। पॉइंट टू बी नोटेड, यहाँ पर पॉइंट जो है ना वो नोट करने वाली है। मैं लिख भी दी हूँ, जो इंपॉर्टेंट है वो मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। देखिए, ब्रोत का मैत्र, ब्रोत का मैत्र होशेकम, ब्रोत का मैत्र होशेकम मतलब क्या, आप लोग कंफ्यूज हो गए होंगे कि इसका मतलब क्या है, तो समझिए। ब्रोत का मैत्र होशेकम का मतलब है कि ब्रोत का रहने वाला एक व्यक्ति जिसका नाम है होशेकम। ब्रोत एक जगह का नाम है, ब्रोत का रहने वाला मैत्र यानी कि व्यक्ति आप कहिए, तो ब्रोत का एक रहने वाला व्यक्ति जिसका नाम है होशेकम। होशेकम जो है ना अभी अभी ही गोदरविल पहुंचा था। गोदरविल जहां पर साप्ताहिक हाट लगा था वहां पर होशेकम अभी अभी पहुंचा था। यही जो है ना होशेकम इस कहानी का मेन कैरेक्टर है, यही है कहानी का मेन कैरेक्टर, याद रखिएगा होशेकम। जिस ये एक ज़यीफ़ यानी कि बूढ़ा है और एक किसान भी है, यही इस कहानी का क्या है मेन कैरेक्टर, याद रख लीजिए। इसका नाम क्या है होशेकम, ठीक है। तो ये अभी अभी गोदरविल पहुंचा था। वह तेजी से चौराहे की तरफ कदम बढ़ा रहा था कि उसकी नज़र ज़मीन पर पड़े एक रस्सी के एक छोटे से टुकड़े की ओर गई। वो तेज़ी से जा रहा था गोदरविल साप्ताहिक जहाँ पर हाट लगा था, ठीक है ना, तेज़ी से चौराहे की तरफ बढ़ रहा था, कदम बढ़ा रहा था, तभी उसकी नज़र ज़मीन पर पड़े रस्सी के एक छोटे से टुकड़े पर पड़ी। होशेकम की नज़र किस चीज़ पर पड़ी? तो ज़मीन पर पड़े एक छोटे से रस्सी के टुकड़े पर पड़ी। सच्चे नॉर्मन की तरह होशेकम का मानना था कि हर काम लायक चीज़ को उठा लेनी चाहिए। मतलब होशेकम का मानना था कि हर काम लायक चीज़ को उठा लेनी चाहिए। तो ये क्या किया, वो जो ज़मीन पर रस्सी का टुकड़ा गिरा हुआ था ना उसको उठाने लगा। जोड़ों के दर्द से पीड़ित होशेकम बड़ी मुश्किल से नीचे झुका और उसने रस्सी के उस छोटे से टुकड़े को उठा लिया, ठीक है ना, रस्सी के छोटे से टुकड़े को उठा लिया। यहीं से कहानी जो है ना स्टार्ट होती है। रस्सी का टुकड़ा चैप्टर का नाम है और रिलेट करने की कोशिश कीजिएगा। होशेकम को ज़मीन पर पड़ी रस्सी का टुकड़ा दिखाई दिया, वो सोचा कि हर काम लायक चीज़ को उठा लेनी चाहिए, इसका मानना था। तो ये क्या करता है, रस्सी के टुकड़े को उठा लेता है। जोड़ों में जोड़ों के दर्द से ये पीड़ित रहता है, बेचारा बूढ़ा भी रहता है ना, जोड़ का दर्द रहता है इसको, ठीक है। तो किसी तरह मुश्किल से नीचे झुकता है और रस्सी को उठा लेता है। वह बड़ी सावधानी से रस्सी के उस टुकड़े को लपेट रहा था, बड़ी सावधानी से रस्सी के उस टुकड़े को होशेकम लपेट रहा था कि उसकी नज़र मैत्र मलांदे पर पड़ी, जो अपने घर की दहरी पर खड़ा उसे घूर रहा था, ठीक है। अभी होशेकम उस रस्सी के टुकड़े को सावधानी से लपेट ही रहा था रखने के लिए, तभी उसकी नज़र, होशेकम की नज़र किस पर पड़ी, तो एक व्यक्ति जिसका नाम है मलांदे। देखिए मलांदे, मैं लिख भी दी हूँ, मलांदे पर पड़ी, जो कि मलांदे क्या कर रहा था, अपने घर के सामने जो आप बोल सकते हैं गैलरी था, वहाँ घर की देहरी पर खड़ा उसे घूर रहा था। मतलब घर का जो आंगन होता है ना, वहीं पर खड़ा हुआ था, दरवाजे पर आप यूँ कह सकते हैं, खड़ा होकर और होशेकम को घूर रहा था कि आखिर होशेकम क्या कर रहा है, ठीक है ना। अब क्या हुआ देखिए, मलांदे घोड़े की काठी बनाने का काम करता था। याद रखिएगा मलांदे क्या करता था, तो घोड़े की काठी बनाने का काम करता था। घोड़े का जो काठी होता है ना, अरे आप वो बच्चा लोगों का गीत नहीं सुने होंगे, लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े के दुम पे जो मारा हथौड़ा, तो वही मतलब घोड़े की काठी बनाने का काम जो है ना मलांदे करता था। तो कुछ दिन पहले घोड़े की एक जीन को लेकर उनमें विवाद हुआ था और उनके रिश्ते इन दिनों खराब थे। देखिए होशेकम और मलांदे के बीच घोड़े की एक जीन को लेकर विवाद हो गया था, ठीक है, और इनके रिश्ते थोड़े ख़राब हो गए थे, मतलब समझ आप यूँ कह सकते हैं कि एक दूसरे के दुश्मन से बन गए थे, ठीक है ना। तो दोनों ही दुश्मनी जल्दी भूलने वाली नहीं थी, यानी कि ये दोनों जन जो है ना दुश्मनी को जल्दी भूलने वाले नहीं थे। होशेकम को यह सोचकर बड़ी शर्म आई कि उसके दुश्मन ने उसे धूल में पड़ा रस्सी का टुकड़ा उठाते देख लिया है। होशेकम होशेकम जो है ना ये यह सोचकर इसको बड़ी ही शर्म महसूस हुई कि उसके दुश्मन ने यानी कि मलांदे ने उसे धूल में पड़ी रस्सी का टुकड़ा उठाते देख लिया है। ये सोचकर होशेकम को बहुत ज़्यादा शर्म आया अपने आप के ऊपर। तो होशेकम ने रस्सी के टुकड़े को जल्दी से पहले अपने कमीज़ के अंदर छुपाने की कोशिश की। होशेकम क्या किया, उसको शर्म आया कि जो है मलांदे जो कि मेरा दुश्मन है वो मुझे देख लिया है, तो ये क्या किया होशेकम, इसको शर्म आया और उसने रस्सी के टुकड़े को जल्दी से अपने कमीज़ के अंदर छुपाने की कोशिश की, फिर उसे अपनी पतलून के जेब में रख लिया। होशेकम क्या किया, उस रस्सी के टुकड़े को अपने जेब में रख लिया, पतलून के जेब में, ठीक है, और यह दिखाया कि जैसे कि वो अभी भी ज़मीन पर कुछ ढूंढ रहा है, मतलब ऐसा एक्टिंग कर रहा था कि लग रहा हो कि अभी भी कुछ ढूंढ रहा है, मतलब दिखाने की कोशिश कर रहा था अपने दुश्मन मलांदे को कि कुछ रखा नहीं है, मतलब कुछ ढूंढ रहा है। फिर उसने ऐसा दिखाया जैसे उसे कुछ ना मिला हो और गठिए के दर्द से दोहरा हुआ बाजार की ओर चल दिया। फिर होश होशेकम जो है ना ऐसा एक्टिंग किया ना, मतलब ढूंढ, ऐसा लग रहा, एक्टिंग ऐसा कर रहा था कि जैसे ढूंढ रहा हो, और फिर उसने ऐसा दिखाया जैसे कि उसे कुछ मिला ही ना हो, ठीक है, और गठिए के दर्द का मारा हुआ था होशेकम, क्या किया, बाजार की ओर चल दिया, ठीक है। और ये सब कुछ घूर रहा था कौन, होशेकम का जो दुश्मन है मलांदे, वो दूर ही से घूम घूर रहा था, देख रहा था होशेकम को। अब क्या हुआ, ये ये यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा हो गई है रस्से की, रस्सी की टुकड़े की। अब देखिए आगे कहानी कैसे बढ़ती है। वह जल्दी ही धीरे धीरे सरक रही शोर शराबे भरी भीड़ में खो गया जो खरीद फरोख्त और घंटे घंटों चलने वाली मोल तोल में व्यस्त थी। मतलब कि जो है ना होशेकम चला गया गोदरविल, जो साप्ताहिक हाट लगा था उसमें चला गया, और उसके बाद से वहाँ पर चारों तरफ भीड़ लगी हुई थी, शोर शराबे थे, फरोख्त खरीद फरोख्त चल रहे थे, ठीक है, और घंटों चलने वाली मोल तोल में सभी लोग व्यस्त थे। किसान आते थे, भाव पूछते थे और कुछ दूर जाकर फिर लौट जाते थे। उन्हें डर लग डर बना रहता था कि कहीं ठग ठग ना लिए जाएँ, ठीक है। जितने भी किसान थे जो साप्ताहिक में साप्ताहिक हाट में आए थे, तो वहाँ पर खरीदने के लिए जो भी उनको सामान खरीदना रहता था वो भाव पूछते थे, कुछ दूर जाकर फिर लौट आते थे, क्योंकि उन्हें डर लगता था किस चीज़ का, कि कहीं हम ठगा ना जाए, ठीक है, यानी कि कहीं हमको ठग ना लिया जाए। वे हिचकिचाते रहते और उनका ध्यान हमेशा विक्रेता की ओर लगा रहता और वे यह भापने की कोशिश करते रहते हैं कि उन्हें ठगने के लिए वो कौन सी नई तरकीब आजमा रहे हैं। मतलब जो गोदरविल में बाज़ार लगा हुआ था, आप यूँ कह सकते हैं हाट लगा हुआ था, वहाँ पर किसान जो है ना ये भापने की कोशिश कर रहे थे कि उन्हें ठगने के लिए जो विक्रेता है, जो जो बेच रहा है ना, वो कौन कौन सी नई तरकीबें लगा रहा है और नई तरकीबें आजमा रहा है। बिक्री के लिए आए जानवर के कान से लेकर खुर तक एक एक चीज़ परखी जा रही थी। बिक्री के लिए जितने भी जानवर थे तो जानवर के कान से लेकर खुर तक हर एक एक चीज़ जो है ना परखी जा रही थी, कहीं हम ठगा ना जाए, ठीक है। औरतें अपनी टोकरियों को ज़मीन पर रखकर बैठ गई थीं, ठीक है। उनसे बत्तख और मुर्गियां बाहर निकाल ली गई थी जिनके पाँव आपस में बंधे थे और आंखों में भय साफ नज़र आ रहा था। वे ग्राहक की बात सुनती और काफ़ी समय तक मोल भाव और नानुकुर करने के बाद कीमत थोड़ी सी कम कर देती। जब सौदा नहीं पटता और ग्राहक धीमे कदमों से जाने लगता तो वे अचानक आवाज़ देकर उसे बुलाती, ठीक है मैत्रर्थिन, तुम इतने में ही ले जाइए, ठीक है। धीरे धीरे चौराहे से भीड़ छटने लगी। वही बोला जा रहा है कि जितने भी औरतें थी टोकरियाँ लेकर आई थी जिसमें मुर्गी, बत्तख और मुर्गे वगैरह रखे थे, वो उसमें से वो जो है ना मुर्गे, बत्तख और मुर्गियों को निकाल कर रख दी थी और ग्राहक की बात सुनती, काफ़ी समय तक मोल भाव चलता था। ना अनुकूल करने के बाद थोड़ी कीमत कम कर देती थी औरतें, और जब सौदा नहीं पिटता था तो ग्राहक जाने नहीं लगता है धीमे पाँव से कि छोड़िए, जब इतना में नहीं दीजिएगा तो हम जा रहे हैं, दूसरे जगह से ख़रीद लेंगे। तो थोड़े देर के बाद जो है ना वो फिर बुला लेती थी आवाज़ देकर कि अच्छा ठीक है लीजिए, इतना में ही ले लीजिए। ये मोल भाव होते रहता है, ठीक है। तो ये इस तरह चल रहा था माहौल। धीरे धीरे चौराहे से भीड़ छटने लगी, यानी कि अब धीरे धीरे शाम होने लगा, ठीक है ना, भीड़ छटने लगी, शाम मैं बोल रही हूँ, दोपहर होने लगा, ठीक है ना, और भीड़ छटने लगी। ध्यान रखिएगा दोपहर होने लगा था। दोपहर की प्रार्थना की घंटी बज रही थी और बचे खुचे लोग दुकानों में चले गए, ठीक है ना। मतलब धीरे धीरे ये हाट जो है ना खाली होने लगा।
जुर्दे का सर्वाधिक भोजनालय लोगों से भरा हुआ था। देखिए जुर्दे नाम का एक व्यक्ति है, उसका एक भोजनालय है जहाँ पर सभी लोग भोजन आकर करते हैं, ठीक है ना। तो जितने भी हाट से लोग सामान खरीद और फरोख्त कर लिए थे, यानी कि खरीदे थे और कुछ लोग बेचे थे, तो जितने भी हाट से लोग निकले थे ना, वो जुर्दे के भोजनालय में ही जाकर भोजन कर रहे थे। उसके हाथे में हर प्रकार के वाहन, बैलगाड़ियाँ, टमटम, छकड़े और छोटी बड़ी वैगनें खड़ी हुई थी। कुछ धूल से लथपथ थे, कुछ में जगह जगह कीचड़ के धब्बे लगे हुए थे, कुछ अगला सिरा हवा में उठा था तो कुछ अगला सिरा ज़मीन पर और पिछला हिस्सा हवा में, ठीक है। वही बोला जा रहा है कि जुर्दे के भोजनालय में सभी लोग आकर भोजन करने लगे थे और उसके अहाते में हर प्रकार के वाहन, सभी लोग अपना अपना वाहन यानी कि गाड़ी वगैरह लगाए थे, बैलगाड़ी, टमटम वगैरह, ठीक है। लंबी लंबी मेज़ों पर बैठे खाने वालों के दूसरी तरफ बड़ी सी भट्टी थी। लंबी लंबी मेज़ों पर बैठे खाने वालों के दूसरी तरफ क्या थी, बड़ी सी भट्टी थी जिसमें से उठ रहे लपटे, आग के लपटे उठ रहे थे और दाहिनी ओर बैठे लोगों की पीठ गर्म हो रही थी, ठीक है ना। उस भट्टी से जो आग के लपटे उठ रहे थे ना, उससे दाहिनी ओर जो लोग बैठे हुए थे उनकी पीठ गर्म हो रही थी। गांव देहात में उसको धाही बोला जाता है ना, जो आग से लपेटे उठते हैं उसको दाह बोला जाता है। तो वही यहाँ पर, और इस कहानी में भी ज़्यादातर गांव देहात के लैंग्वेज वर्ड का यूज़ किया गया है। तो ये बोला जा रहा है कि दाहिनी ओर बैठे लोगों की पीठ जो है ना गर्म हो रही थी। तीन बड़ी बड़ी सीकों पर मुर्गे, कबूतर और भेड़ की रानें भुनी जा रही थी और भुने हुए मांस तथा गाढ़े शोरबे की महक से खाने वाले के दिल जो है ना मचल रहे थे और सबके मुंह में पानी आ रहा था। बहुत ही अच्छे पकवान पक रहे थे। इलाके के तमाम खाते पीते लोग मैत्र जुर्दे के भोजनालय में खाते थे। मतलब जितने भी खाते पीते लोग थे वो सभी लोग जुर्दे के भोजनालय में ही जाकर खाया करते थे, भोजन किया करते थे। वह घोड़ों का व्यापार भी करता था और बड़ा दुष्ट आदमी माना जाता था। ये जो जुर्दा था जिसका भोजनालय था, लोग भोजन जाकर करते थे जिस भोजनालय में, तो वो जुर्दा नाम का व्यक्ति था ना, वो घोड़े का व्यापार भी करता था, लेकिन बड़ा ही दुष्ट आदमी वो माना जाता था। गर्मा गर्म लजीज पकवानों की रकाबियाँ आ रही थी और थोड़ी ही देर में खाली हो जा रही थी। हर कोई अपना खरीद फरोख्त, फसलों और दूसरे मामलों के बारे में बात, बात कर रहा था। मतलब जो भी साप्ताहिक हाट से कुछ लोग खरीदे थे, कुछ लोग बेचे थे, तो अपने अपने बारे में बता रहे थे। मौसम हरी सब्जियों के लिए तो ठीक था, पर गेहूं के लिए अच्छी नहीं था, अच्छा नहीं था। अचानक बाहर अहाते में नगाड़ा पीटने की आवाज़ सुनाई दी। तभी सभी लोग जो है ना जुर्दे के भोजनालय में भोजन कर रहे थे, तभी अचानक बाहर अहाते में नगाड़ा पीटने की आवाज़ सुनाई दी। अब यहाँ पर भी पॉइंट आ गया, नोट करने वाला जो पॉइंट है ना यहाँ पर आ गया, पॉइंट नोट कीजिएगा, पॉइंट टू बी नोटेड। अचानक बाहर अहाते में नगाड़ा पीटने की आवाज़ सुनाई दी। नगाड़ा, ढोलक ढम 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 पीटने की आवाज़ सुनाई दी। कुछ स्थिति प्रज्ञ लोगों को छोड़ बाकी सब उठकर दरवाजे या खिड़कियों की ओर भागे। उन्हें मुंह, उनके मुंह अब भी भरे हुए थे और हाथों में रुमाल थे। कुछ लोग जो थे जो अभी खा ही रहे थे, भारी भरकम लोग थे, वो उठकर नहीं गए, लेकिन जितने भी उन लोगों को छोड़कर बाकी जितने भी लोग हैं ना, वो सब लोग उठकर दरवाजे या खिड़की की ओर दौड़ने लगे कि भाई क्यों इतना ज़ोर से नगाड़ा बजने लगा, आवाज़ सुनाई देने लगी, क्या बात है आखिर, ठीक है। और अभी उनके मुंह में खाने भरे हुए भोजन थे और हाथ में रुमाल था, उसी तरह दौड़ पड़े थे खाना छोड़कर कि आखिर क्या हो गया है, क्यों नगाड़े बजने लगे हैं। तो मुनादी करवाने वाले ने नगाड़ा पीटना बंद कर दिया और अपनी कर्कश आवाज़ में मुनादी शुरू की। मतलब कि वो ऐलान करने लगा, जो मुनादी करने वाला था, सूचना देने वाला व्यक्ति था, वो नगाड़ा जो है ना वो बंद करवा दिया, ठीक है। अब वो जो है ना कर्कश आवाज़ में, तेज़ आवाज़ में मुनादी शुरू कर दी, यानी कि सूचना दी, सभी लोगों को बताना स्टार्ट कर दिया कि गोदरविल के सभी निवासियों और बाजार में मौजूद सभी लोगों को यह सूचित किया जाता है कि आज सुबह 9 से 10 बजे के बीच बेंजेविल जाने वाली सड़क पर एक काले चमड़े का बटुआ खो गया है, जिसमें 500 फ्रैंक और व्यापार से संबंधित जरूरी कागजात हैं। पाने वाले से गुजारिश है कि वह इसे फौरन मेयर के कार्यालय को या फिर मानविल के मैत्र फोरत्यून हुलब्रैक को लौटा दे। ऐसा करने वालों को 20 फ्रैंक का इनाम दिया जाएगा। 20 फ्रैंक मतलब हम लोग के इंडिया में रुपया पैसा चलता है ना, लेकिन ये कहानी कहीं और की है जहाँ पर फ्रैंक चलता है। तो वही बोला जा रहा है कि ऐसा करने वाले को बीस फ्रैंक का इनाम दिया जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जो सूचित करने वाला, मुनादी करने वाला जो था, वो ये सूचना दिया कि आज सुबह 9 से 10 बजे के बीच बेंजेविल जाने वाली सड़क पर बेंजेविल जाने वाली सड़क पर एक काले चमड़े का बटुआ खो गया है, जिसमें 500 फ्रैंक पैसा, आप समझ लीजिए कि 500 फ्रैंक और व्यापार से संबंधित कुछ ज़रूरी कागजात भी थे। पाने वाले से गुजारिश है कि उसे फ़ौरन मेयर मोस्यू मेयर, ठीक है, मोस्यू मेयर के कार्यालय में मतलब लौटा दे या फिर मानविल के मैत्र फोरित्यून हुलब्रैक को लौटा दे, ठीक है ना। जो भी वापस लौटा देगा बटुए को, उसको 20 फ्रैंक का इनाम दिया जाएगा। और फिर वो जो है ना मुनादी करने वाला वहाँ से चला गया। नगाड़े की ढमढम और मुनादी वाले की आवाज़ कुछ दूर से फिर से सुनाई दी। भोजनालय में बैठे लोगों को अब एक नया मुद्दा मिल गया। ये बात ये अब यह बात कर रहे थे कि मैत्र हुलब्रैक को बटुआ मिल पाएगा या नहीं। खाना ख़त्म करके वे कॉफ़ी पी रहे थे, तभी देहरी पर एक सशस्त्र पुलिस ऑफिसर प्रकट हुआ। देखिए हुआ ये कि जितने भी भोजनालय में भोजन कर रहे व्यक्ति थे उनको एक नया मुद्दा मिल गया था। वो सोच रहे थे कि जो मानविल के मैत्र फोरत्यून हुलब्रैक का बटुआ खो गया है, पता नहीं वो मिल पाएगा कि नहीं। मुनादी करने वाला तो ये बता कर चला गया कि जिसको भी मिल जिसको भी बटुआ मिला हो वो या तो मोस्यू मेयर के कार्यालय में दे दे या फिर मानविल के मैत्र जिनका ये बटुआ है फोरत्यून हुलब्रैक को दे दे, ठीक है। तभी क्या हुआ, अभी सभी लोग खाना ख़त्म करके कॉफ़ी पी रहे थे, तभी देहरी पर सशस्त्र पुलिस ऑफिसर का ऑफिसर जो है ना प्रकट हुआ। नगाड़े की ढम ढम की आवाज़ सुनाई देने लगी और मुनादी वाला जो है ना, मुनादे वाले की आवाज़ कुछ दूर से फिर सुनाई दी। और तभी क्या हुआ, पुलिस ऑफिसर जो है ना उस भोजनालय में प्रकट हुआ। उसने पूछा, क्या ब्रौत के रहने वाले मैत्र होशेकम यहाँ पर मौजूद है? पुलिस वाले पुलिस वाले ने क्या पूछा, पुलिस ऑफिसर ने क्या पूछा, जरा फिर से सुनिए। क्या ब्रोत के रहने वाले मैत्र होशेकम यहाँ पर मौजूद है? क्या ब्रोत के रहने वाले मैत्र होशेकम यहाँ पर मौजूद है? तो मेज के दूसरे सिरे पर बैठे मैत्र होशेकम ने जवाब दिया, हाँ मैं यही हूँ। ऑफिसर ने कहा, मैत्र होशेकम, क्या आप मेरे साथ मेयर के कार्यालय में चलने की जहमत उठाएंगे? मेयर आपसे बात करना चाहते हैं। और पुलिस ऑफिसर ने क्या कहा कि मैत्र होशेकम, क्या आप मेरे साथ मोस्यू मेयर के कार्यालय में चलने की जहमत करेंगे? मेरे मेयर आपसे बात करना चाहते हैं, यानी कि जो मेयर है ना आपसे बात करना चाहते हैं। किसान यानी कि होशेकम जो है ना वो परेशान हो उठा। उसने गिलास एक घूंट में खाली कर दिया, यानी कि एक गिलास का पानी एक ही घूंट में पी गया और उठकर चल दिया। गठिए की वजह से वह सुबह से भी ज़्यादा झुक गया था। अब गठिया होशेकम को हो गया था, बहुत बूढ़े थे ये और उनको गठिया हो गया था और भी ज़्यादा झुक गया था ये, और बार बार दोहरा रहा था, हाँ हाँ मैं चल रहा हूँ, मैं चल रहा हूँ, ठीक है। और मेयर हत्थे वाली कुर्सी पर बैठा उसका इंतज़ार कर रहा था। मेयर जो है ना हत्थे वाली कुर्सी पर बैठा हुआ इंतज़ार कर रहा था। वह इस इलाके का नोटरी भी था। मेयर जो था ना वो उसी इलाके का नोटरी था। वह एक मोटा और गंभीर किस्म का इंसान था जिसे भारी भरकम शब्द बोलने की आदत थी, ठीक है ना। उसने कहा, किसने कहा? मेयर ने कहा कि मैत्र होशेकम, आज सुबह आपको बेंजेविल जाने वाली सड़क पर मान मानविल के मैत्र हुलब्रेक का गिरा हुआ बटुआ उठाते हुए देखा गया था। देखिए मेयर क्या बोले, होशेकम से बोले कि मैत्र होशेकम, आज सुबह आपको बेंजेविल जाने वाली सड़क पर मानविल मानविल के जो मैत्र हैं फोर्त्यून हुलब्रेक, इनका गिरा हुआ बटुआ उठाते हुए देखा गया था। अब ये बात सुनकर जो है ना होशेकम बहुत ज़्यादा ये कंफ्यूज हो गया, एकदम शॉक लग गया इसको, घबरा गया। और किसान होशेकम जो है ना भौचंका सा मेयर को देख रहा था, मतलब ये पूरी तरीके से चकित हो गया था, घबरा गया था। अब किसी पर भी गलत इल्ज़ाम लगा दिया जाए, वो भी नहीं तो अचानक, तो ऑब्वियसली बात है कि वो चौंक उठेगा, ठीक है। तो उसी तरह किसान जो होशेकम था वो भौचंका सा होकर मेयर को देख रहा था। वो अपने ऊपर शक किए जाने से एकदम घबरा गया था। होशेकम जो है ना पूरी तरीके से घबरा गया था, बोलने लगा, मैं मैं मैंने बटुआ उठाया है। तो मेयर बोले कि हाँ हाँ तुमने, तुम ही ने। तो होशेकम बोला कि ईमान कसम, मैंने इस इस बारे में कभी सुना भी नहीं है और आप बोल रहे हैं कि मैंने बटुआ चुरा लिया।
तो मोसियू मेयर जो है ना वो बोलते हैं लेकिन तुम्हें ऐसा करते हुए देखा गया है। तो अब देखिए मैत्र जो होशेकम है वो बोलता है कि देखा गया है मुझे, किसने, किसने कहा कि मुझे ये देखा गया है, मुझे बटुआ उठाते हुए देखा गया है, ये किसने कहा आपसे? तो मोसियू मोले, मोसियू जो है ना वो बोलते हैं, मोसियू मेयर बोलते हैं कि मोसियू मुलांदे काठी बनाने वाले ने, यानी कि मोसियू मेयर जो है ना वो बताते हैं होशेकम से कि आपको बटुआ उठाते हुए जिस व्यक्ति ने देखा है उस व्यक्ति का नाम है मलांदे, जो कि काठी बनाता है, लकड़ी घोड़े की काठी बनाता है। अब सुनिए क्या हुआ, बूढ़े को यानी कि होशेकम को सुबह की घटना याद आ गई जब वो रस्सी का टुकड़ा उठा रहा था और मलांदे रस्सी मतलब उसको देख रहा था कि आखिर होशेकम क्या कर रहा है। तो सुबह की बात याद आ गई होशेकम को, ठीक है, और सारा मामला उसकी समझ में आ गया। होशेकम को ना सारा मामला समझ में आ गया, अच्छा यानी कि मेरा दुश्मन है मलांदे और मुझको देखा था कुछ उठाते हुए और इसी वजह से सारा इल्ज़ाम ये हम पर थोप दिया है। गुस्से से उसका चेहरा लाल हो गया, होशेकम का जो है ना चेहरा लाल हो गया, एकदम गुस्से में आ गया था। ओ तो उसने मुझे देखा, अंधा कहीं का, उसने मुझे यह रस्सी उठाते देखा था मोसियू मेयर जी। मतलब कि यहाँ पर होशेकम जो है ना बोलता है कि अच्छा वो मलांदे अंधा कहीं का, उसने मुझे यह रस्सी उठाते हुए देखा था और बोल रहा है कि मैंने बटुआ उठाया है। और होशेकम जो है ना उसने अपनी जेब में ढूंढ कर रस्सी का वो टुकड़ा निकाला और मेयर जी को दिखाया कि ये देखिए मेयर जी, मैंने रस्सी का टुकड़ा उठाया था, अंधा कहीं का, वो बोल रहा है कि मैंने बटुआ उठाया था। लेकिन मेयर ने संदेह भरी दृष्टि उस पर डाली। मेयर जो है ना विश्वास नहीं किया होशेकम पर और संदेह भरी दृष्टि उस पर होशेकम पर डाली और बोला कि तुम चाहते हो मैत्र होशेकम कि मैं इस बात पर विश्वास कर लूं कि मैत्र मलांदे ने, जो एक विश्वसनीय व्यक्ति है, इस रस्सी को बटुआ समझ बैठा? तुम चाहते हो कि मैं इस बात पर विश्वास कर लूं? बिल्कुल नहीं। नाराज किसान ने अपना हाथ उठाया। ये जो होशेकम जो है ना ये किसान रहते हैं, तो नाराज़ किसान होशेकम जो है ना उन्होंने अपना हाथ उठाया, एक और थूका और कहा, लेकिन सच यही है मौसियू मेयर, मैं अपनी आत्मा की सौगंध खाकर कहता हूँ कि मैंने बटुआ नहीं चुराया है। मेयर ने आगे कहा, बटुआ उठाने के बाद तुम काफ़ी देर तक खड़े होकर धूल में देखते रहे कि कहीं कुछ पैसा गिर तो नहीं गया है। क्षोभ और डर से बेचारा बूढ़े आदमी का गला रुंध गया। अब इस तरह की बात बोलते हुए मेयर जब बोला कि बटुआ उठाने के बाद तुम काफ़ी देर तक खड़े होकर धूल में देखते रहे थे कि कुछ कहीं कुछ पैसा तो गिर नहीं गया, मतलब कि जब होशेकम रस्सी का टुकड़ा उठाकर और उठा रहे थे और जब देखे कि मलांदे उनको देख रहा है तो वो रस्सी का टुकड़ा जेब में रख लिए थे, लेकिन एक्टिंग कर रहे थे कि वो कुछ ढूंढ रहे हैं, ठीक है, और फिर लास्ट में एक्टिंग किए कि उन्हें कुछ मिला ही नहीं और फिर चल दिए। तो वही बात जो है ना यहाँ पर प्लस पॉइंट बना दिया गया है। मलांदे है ना जो है ना झूठ बोल दिया है और बताया है मेयर से कि वो होशेकम जो है ना वो देख रहा था, बटुआ उठा लेने के बाद कुछ देर देख रहा था कि कहीं पैसा इधर उधर गिर तो नहीं गया है। तो वही बात यहाँ पर बोल रहे हैं मेयर जी। अब ये बात सुनकर जो है ना बेचारे होशेकम जो है ना क्षोभ और डर से बेचारा बूढ़े आदमी का गला रूंध गया था। भला कोई कैसे, भला कोई कैसे इस तरह का झूठ बोल सकता है, इस तरह का ईमानदार आदमी की प्रतिष्ठा कैसे खराब कर सकता है, भला कोई कैसे, उसके विरोध का कोई मतलब नहीं था। अब ये बेचारा होशेकम करता भी तो क्या करता ना, आखिर ये क्या करता, कोई भी उस पर विश्वास करने को तैयार नहीं था। मोसी मलांदे को भी वहाँ बुलाया गया, मोसी ये जो मलांदे है ना इसको भी वहाँ बुलाया गया, जिसने अपने आरोप को दोहराया, मतलब इसने फिर दोबारा कहा कि हाँ मैंने देखा है होशेकम को बटुआ चुराते हुए, फिर दोबारा इसने आरोप लगा दिया। वे एक घंटे तक एक दूसरे को भूला बरा भूला भला बुरा कहते रहे, ठीक है ना, यानी कि होशेकम और मलांदे ये एक दोनों के बीच दुश्मनी थी, ये एक घंटे तक एक दूसरे को भला बुरा कहते रहे। मैत्र होशेकम के अनुरोध पर उसकी तलाशी ली गई जिसमें कुछ नहीं मिला, ठीक है ना, होशेकम की तलाशी ली गई लेकिन कुछ भी नहीं मिला। आखिरकार खिज आखिरकार खींच कर मेयर ने उसे इस चेतावनी के साथ छोड़ दिया कि वह सरकारी वकील से बात करके फिर कोई आदेश जारी करेगा। लास्ट में जो है ना मेयर होशेकम को इस चेतावनी के साथ छोड़ दिए कि वह सरकारी वकील से बात करके फिर कोई आदेश जारी करेगा। अब देखिए यह खबर आग की तरह चारों ओर फैल गई थी। जैसे ही वह मेयर के दफ्तर से निकला तो लोगों की भीड़ ने बूढ़े आदमी को घेर लिया। अब ये खबर चारों तरफ फैल गई थी एकदम आग की तरह। जैसे ही होशेकम बाहर निकला तो जितने भी लोग थे ना बेचारे इस बूढ़े आदमी को चारों तरफ से घेर लिए और उससे तरह तरह के सवाल करने लगे। उसने रस्सी के टुकड़े वाली कहानी सुनाई लेकिन किसी ने उस पर यकीन नहीं किया। लोग उस पर हंसने लगे। अब देखिए आगे क्या हुआ, आगे क्या हुआ, जगह जगह उसे जान पहचान वाले मिलते रहे, ठीक है ना, मिलते और वह सबको एक ही बात बताता, वह सबको अपनी जेबें उलटकर दिखाता, यह साबित करने के लिए कि उसके पास कुछ भी नहीं है। और जितने भी लोग ये बात सुनते थे ना वो लोग कहते थे कि बुढ़ापे में ऐसा करते हो, शर्म नहीं आती, चले जाओ यहाँ से। मतलब कि जितने भी लोग थे वो होशेकम पर विश्वास नहीं करते थे। उसका गुस्सा बढ़ता जा रहा था। उसे इस बात से खीज होने लगी थी कि कोई भी उसकी बात पर विश्वास करने को तैयार नहीं है। उसे यह समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे और बार बार एक ही बात दोहराया जा रहा था कि मैंने बटुआ नहीं चुराया है। रात घिरने लगी, अब रात होने लगी, उसे वापस लौटना था, होशेकम को वापस लौटना था, ठीक है ना। वह तीन पड़ोसियों के साथ लौटने लगा वापस और रास्ते में रुक कर उसने वह जगह दिखाई जहाँ से उसने रस्सी का टुकड़ा उठाया था। अपने तीन पड़ोसियों के साथ घर वापस लौटने लगा था होशेकम और जिस जगह से उसने रस्सी उठाई थी ना, अपने तीन पड़ोसियों को वह जगह दिखाने लगा। पूरे रास्ते वह उन्हें अपना कहानी सुनाता रहा। रात में उसने पूरे गांव में घूमकर सबको यह कहानी सुनाई, लेकिन कहीं किसी ने उस पर यकीन नहीं किया। वह रात भर बेचैन रहा। अगले दिन दोपहर करीब एक बजे यमानविल के पशु व्यापारी मैत ब्रेंतो के एक कर्मचारी मारियस पोमेल ने भरा हुआ बटुआ मानविल के मैत्र हुलब्रेक को लौटा दिया। यानी कि जो एक पशु व्यापारी है मैत्र ब्रेंतो, पशु के व्यापारी हैं एक ब्रेंतो, उनका एक कर्मचारी मारियस पोमेल ने मारियस पोमेल को बटुआ मिला था और वो जो बटुआ है ना वो मानविल के मैत्र फरित्यून हुलब्रैक को वापस लौटा दिया, ठीक है ना। उस आदमी का कहना था कि उसे वह चीज़ रास्ते में पड़ी मिली थी, लेकिन उसे पढ़ना नहीं आता था, जिसमें भी वो उस बटुए में जितने भी कागजात थे उसको पढ़ना नहीं आता था, इसलिए वह इसे घर ले गया और अपने मालिक को दे दिया, ठीक है ना। और फिर क्या कर दिया, फरित्यून हुलब्रैक को वापस बटुआ मिल गया, ठीक है ना। बटुआ तो मिल गया, मारिसियस पोमिल ने भरा हुआ बटुआ मालविल के मैत्र हुलब्रैक को लौटा दिया और यह खबर देखते ही देखते पूरे इलाके में फैल गई। मैत्र होशेकम को भी इसकी सूचना दी गई। वह फौरन गांव में घूमने लगा। अब बेचारा होशेकम, अब ये निर्दोष, मतलब इसको लग रहा था कि मैं निर्दोष हो गया हूँ, सबकी नज़रों में मेरी इज्जत अब फिर से बनाई है, ठीक है ना, इसको लगने लगा और ये फ़ौरन गांव में घूमने लगा और इस सुखद अंत के साथ अपनी कहानी फिर से सबको सुनाने लगा कि देखा, मैं बोल रहा था ना कि मैंने बटुआ नहीं चुराया है, जिसने चुराया था वो ले जाकर दे दिया, देखो मैंने बटुआ नहीं चुराया है। और विजय गर्व से वह तन कर चलने की कोशिश कर रहा था। होशेकम जो है ना तन कर चलने की कोशिश कर रहा था। अब ये टेंशन फ्री हो गया था कि चलो मैं तो निर्दोष हूँ, आखिर सबको यकीन हो ही गया, ठीक है। अब आगे देखिए, मुझे इस घटना से इतनी तकलीफ़ नहीं हुई जितनी कि झूठ से। अब ये बोलने लगा, सभी लोगों को अब फिर से कहानी सुनाने लगा होशेकम और बताने लगा कि मुझे इस घटना से इतनी तकलीफ़ नहीं हुई जितनी कि झूठ से, मतलब मुझ पर झूठा आरोप लगाया गया था। झूठ की वजह से संदेह के घेरे में आ जाने से ज़्यादा शर्मनाक और कुछ नहीं होता है। वह सारा दिन अपना किस्सा लोगों को सुनाता रहा। कभी वह बड़ी सड़क से गुजरते लोगों को पकड़ता तो कभी मैखाने में बैठे लोगों को, तो कभी गिरजाघर से बाहर आ रहे लोगों को। वह अजनबियों को रोक रोक कर इसके बारे में बताता। वह अब शांत था, लेकिन फिर भी कोई चीज़ उसे परेशान कर रही थी। वह समझ नहीं पा रहा था कि वह क्या है। उसकी बात सुनते समय लोगों के चेहरे पर हंसी का भाव होता था, लगता था कि उन्हें विश्वास नहीं है। उसे महसूस होता था कि उसके पीठ पीछे वे उस पर टिप्पणियां करते हैं। यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि ये होशेकम जो है ना, लोगों को पकड़ पकड़ कर ये बात बताने लगा कि मैं निर्दोष था, देखा मैं बोल रहा था ना कि निर्दोष था, ठीक है। ये झूठ, मतलब जितनी तकलीफ़ मुझे इस घटना से नहीं हुई ना, उतनी ज़्यादा ये झूठा आरोप से हुई है, मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया गया। और सभी लोगों को पकड़ पकड़ कर ये बात बोल रहा था, कभी बड़ी सड़क से गुजरते लोगों को, कभी मैखाने से मैखाने में बैठे हुए लोगों को, गिरजाघर से कुछ लोग बाहर निकल रहे थे उनको पकड़ पकड़ कर ये बात बोलता था, ठीक है। अजनबियों को रोक रोक कर इसके बारे में बताता था, लेकिन फिर भी होशेकम को कोई चीज़ परेशान कर रही थी। वह समझ नहीं पा रहा था कि आखिर वह चीज़ है क्या। उसकी बात को सभी लोग सुनते थे, लेकिन उनके चेहरे पर हंसी होती थी। ऐसे बोला नहीं, ए, मतलब जैसे कि होता नहीं है कि आप पूरी ईमानदारी के साथ पूरी कहानी बताओ और सामने वाला आपकी बातों पर विश्वास ना करे और आपको मतलब झूठा साबित करने के लिए हंस दे, ठीक है ना। तो उसी तरह उसी तरह होशेकम के साथ भी हुआ था। वो अपनी पूरी ईमानदारी के साथ कहानी बताता था, लोगों को ये सच्चाई बताता था, लेकिन उसकी बात सुनते समय लोगों के चेहरे पर हंसी का भाव होता था, लगता था कि उन्हें विश्वास ही नहीं है, ठीक है। अगले सप्ताह मंगलवार को वह गोदरविल के बाज़ार में गया। अब फिर अगले सप्ताह मंगलवार को गोदरविल के बाज़ार में वापस होशेकम गया। गोदरविल के बाज़ार में उसे कोई काम नहीं था, पर वह बस पर इसलिए गया था ताकि इस मामले के बारे में लोगों से बात कर सके। जो है ना, होशेकम को कोई काम नहीं था, लेकिन वो सिर्फ इसलिए गया था ताकि वो इस मामले पर लोगों से बात कर सके। अपने दरवाजे पर खड़ा मलांदे उसे गुजरते देख हंस पड़ा। अपने दरवाजे पर जो खड़ा मलांदे था ना, उसे गुजरता देख हंस पड़ा। वो भी हंस रहा था होशेकम पर। क्यों किया उसने ऐसा? उसने विक्रेता के एक किसान को रास्ते में रोका, लेकिन उसने बीच में ही होशेकम की बात काटकर उसके पेट में हल्के से मुक्का मारा और हंसते हुए कहा, बदमाश कहीं के। फिर वह मुड़कर चला गया। ये जो होशेकम है वो विक्रेता के एक किसान को रास्ते में रोका अपनी बात बताने के लिए, लेकिन जो वो किसान है ना, वो होशेकम की बात को काट दिया और उसके पेट पर, यानी कि होशेकम के पेट पर हल्के से मुक्का मारा और हंसते हुए कहा, बदमाश कहीं के। और फिर वो मुड़कर चला गया। होशेकम को समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर हुआ क्या है, ठीक है। मैत्र होशेकम चकरा गया, उसे बदमाश क्यों कहा गया? फिर वह जुर्दे के भोजनालय में जाकर बैठा और वहाँ भी उसने अपनी बात छेड़ी। फिर वह जुर्दे जुर्दे का जो भोजनालय था जहाँ पर सभी लोग भोजन आकर करते थे, वहाँ पर गया होशेकम और जाकर वहाँ पर बैठा और बात छेड़ी, अपने बारे में बताना शुरू किया। मोर्नविलियस से आए घोड़ों घोड़ों के एक सौदागर ने आवाज़ लगाई, चलो चलो चालाक बूढ़े, ये तो बड़ी पुरानी चाल है, मैं तुम्हारी तुम्हारे रस्सी के टुकड़े के बारे में सब कुछ जानता हूँ। अब मोर्नविलियस मोर्नविलियस से आए घोड़े के एक सौदागर एक सौदागर आया था, उसने आवाज़ लगाई। जैसे कि उस भोजनालय में जितने भी भोजन कर रहे व्यक्ति थे सभी से अपना बात बता रहा था होशेकम, ठीक है ना, अपनी बात छेड़ दी थी। अब ये सारा बात सुनकर वो जो सौदागर है उसने आवाज़ लगाई कि चलो चलो चालाक बुढ़े, ये तो बड़ी पुरानी चाल है, मैं तुम्हारे रस्सी के टुकड़े के बारे में सब कुछ जानता हूँ। होशेकम ने हकलाते हुए कहा, लेकिन अब तो बटुआ मिल गया है, फिर भी आप लोग हम पर विश्वास क्यों नहीं कर रहे हैं? तो दूसरे आदमी ने जवाब दिया, सभी लोग उस भोजनालय में बैठे हुए थे, तो दूसरे आदमी ने जवाब दिया, चुप रहो बुढ़ऊ, एक बटुआ उठाता है और दूसरा उसे लौटाता है, जो भी हो तुम इसमें शामिल ज़रूर हो। मतलब कि यहाँ पर सभी लोगों का कहना ये था कि बटुआ उठाया है होशेकम ने और उसी ने खुद दूसरे व्यक्ति से दिलवा भी दिया है। मतलब एक एक बटुआ उठाता है और दूसरा उसे लौटाता है, लगता है कि हम लोग बेवकूफ़ हैं, हम लोगों को समझ में नहीं आता है।
होशेकम जो है ना अवाक रह गया, उसको शौक लग गया था, उसे सारी बात समझ में आ गई। वे उस पर इल्ज़ाम लगा रहे थे कि उसने अपने एक साथी से बटुआ लौटवा दिया था क्योंकि बात खुल गई थी। यहाँ पर फाइनली होशेकम को ये बात समझ में आई कि सभी लोग उस पर क्यों हंस रहे थे, सभी लोग क्यों उसे देखकर मुस्कुरा रहे थे, क्योंकि सभी लोग ये सोच रहे थे कि बात तो खुल गई है। सभी लोगों का मानना था कि मतलब अभी भी होशेकम ही चोर है, उसी ने चुराया है बटुआ। भले ही वो जो है ना बात खुल गई थी तो अपने किसी साथी को दे दिया और अब किसी दूसरे साथी से बटुआ को वापस लौटा दिया, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी इसमें शामिल ज़रूर है, मतलब इसी ने बटुआ चुराया है। अभी भी जितने भी लोग थे ना समाज के लोग, वो होशेकम पर विश्वास नहीं कर रहे थे, बल्कि एक बार में होशेकम दोषी साबित हो गया था और सभी लोग उसको दोषी मान ही लिए थे। ठीक है, उसने विरोध करने की कोशिश की, लेकिन सब एक साथ ठठा कर हंस पड़े। सभी लोग मान रहे थे कि क्या है, बेचारा होशेकम ही चोर है और ये झूठ बोल रहा है। वह खाना भी ख़त्म नहीं कर सका और उनके फिक्रों और ठहाकों के बीच बाहर निकल गया। अब ये बेचारा अकेले शर्म सा महसूस करने लगा और बाहर निकल आया। वह क्षोभ और शर्मिंदगी से भरा वापस लौटा। गुस्से और भ्रम के कारण वह कुछ बोल नहीं पा रहा था। वह इस बात से और हताश था कि वह अक्सर अपनी नॉर्मनों वाली चालाकी की डींग हाँका करता था। उसे लग रहा था कि इसी वजह से लोगों को उस पर लगे इल्ज़ाम का यकीन हो गया था। उसे लग रहा था कि अपनी बेगुनाही साबित करना नामुमकिन होगा, क्योंकि अपनी चालबाजियों के लिए वह विख्यात था। ठीक है ना, यहाँ पर ये बात बोला जा रहा है, इस बात को, इस बात का एहसास होशेकम को हो गया था। किस बात का? कि वो अपने अक्सर नॉर्मल वाली चालाकी की डिंग हाँका करता था और लोगों को पकड़ पकड़ कर, जिससे ये जानता भी नहीं था, अनजान लोगों को पकड़ कर पकड़ कर अपनी बातों को बताया करता था। और उसे लग रहा था कि इसी वजह से लोग जो है ना, लोगों को उस पर लगे इल्ज़ाम का यकीन हो गया है। अपने बारे में सारी मतलब हर एक चीज़ बताया करता था चालबाजियों के बारे में, ठीक है ना, अपनी चालबाजियों के लिए विख्यात था। तो इसी वजह से सभी लोगों को जो है ना यकीन हो गया था कि जो दोषी है ना वो होशेकम ही है। इस बात का एहसास हो गया था होशेकम। इसी वजह से जो है ना यहाँ से एक सीख मिलती है कि व्यक्ति अगर निर्दोष है ना तो उससे किसी को पकड़ कर बताने की ज़रूरत नहीं है कि मैं निर्दोष हूँ, ठीक है ना। और ये पकड़ पकड़ कर बताया भी करता था ना तो एक तरह से अपना ही प्रचार कर रहा था, ठीक है ना। और भी ज़्यादा लोग इसको जानने और पहचानने लगे, और भी लोगों को, जितने भी लोग जानते थे और जितने भी लोग इसके बारे में समझने लगे, जानने लगे, और भी एक गलत ख्याल इसके इसके बारे में लोग बना लिए। तो कभी भी यहाँ से एक सीख मिलती है कि अगर आपको पता है कि हाँ आप निर्दोष हो तो आपको किसी दूसरे व्यक्ति को बताने की ज़रूरत नहीं है कि मैं निर्दोष हूँ। आप डायरेक्ट प्रूफ कीजिए कि हाँ मैं निर्दोष हूँ। अगर समाज के लोग आपको बुरा कह रहे हैं, दोषी ठहरा रहे हैं, अगर आप निर्दोष हैं तो आप साबित कीजिए लोगों को पकड़ पकड़ कर, अनजान लोगों को या फिर जितने भी लोग हैं समाज के लोगों को, हर एक व्यक्तियों को बताने से कुछ नहीं होगा कि मैं निर्दोष हूँ, साबित करना पड़ता है। और ये गलती जो है ना होशेकम किया था। पकड़ पकड़ कर लोगों को बताने की क्या ज़रूरत है, अपनी कहानी बताने की क्या ज़रूरत है कि मैं निर्दोष हूँ, निर्दोष हूँ, इससे कुछ होगा थोड़ो ना। और इस बात का एहसास जो है ना होशेकम को हो गया, लेकिन इस अन्यायपूर्ण संदेह से उसका कलेजा छलनी हुआ जा रहा था। उसने फिर एक नया सा घटनाक्रम लोगों को बताना शुरू किया। हर दिन उसका किस्सा लंबा होता जाता था, क्योंकि हर बार वो अपनी बेगुनाही के पक्ष में कुछ नए कारण, कुछ नए तर्क और पहले से भी ज़्यादा संजीदा कस्में जोड़ा रह जोड़ता रहता था, जिन्हें वो अपने एकांत समय में सोचता रहता था। नया तर्क, नया कारण सोचते रहता था बेगुनाही का कि अब मैं इस व्यक्ति से मिलूंगा तो इससे ये बात ज़रूर कहूँगा ताकि वो मुझ पर विश्वास कर ले। मतलब कि मैं किस तरह से व्यक्ति को, किसी दूसरे इंसान को किस तरह से बोलूँ कि वो मुझसे विश्वास कर ले, यही सोचता रहता था। नया तर्क और पहले से भी ज़्यादा संजीदा कस्में, संजीदा कस्में भी सोचा करता था कि मैं ये कसम शायद खा लूँ, ये कसम मैं अगर खा लेता हूँ तो हो सकता है कि वो जो व्यक्ति है ना मुझ पर विश्वास कर ले, यही सोचता रहता था हमेशा, ठीक है ना। और उसका पूरा दिमाग अब रस्सी के किस्से में लग गया था। अब पूरा दिमाग जो है ना होशेकम का रस्सी के किस्से में ही लग गया था। बचाव के उसके तर्क जितने ही जटिल और उसकी दलीलें और कस्में जितनी ज़्यादा जोशीली होती जा रही थी, लोग उस पर उतनी ही कम विश्वास कर रहे थे। मतलब कि होशेकम जितना ही अपने दलीलों और कस्मों को जोशीला बनाते जाता और अपने तर्क को जितना ही जटिल करते जाता था, उतना ही कम लोग इस पर विश्वास करने लगे थे, ठीक है ना। उसकी पीठ पीछे लोग कहते ये सब झूठे बहाने हैं। वह इसे महसूस कर रहा था, दिल ही दिल में घुला जा रहा था और बेकार की कोशिशों में अपने को खपाए डाल रहा था। लोगों की आंखों के सामने ही वह दिन ब दिन कमज़ोर होता गया। ये जो है ना बेकार की कोशिशों में लग गया था होशेकम, बेकार में अपना दिन और समय भी बर्बाद कर रहा था। बेकार में ये जाकर अपनी बातें बताता, अपनी कहानियाँ सुनाता, रस्सी का किस्सा सुनाता, रस्सी के टुकड़े का कहानी सुनाता कि मैं निर्दोष हूँ, निर्दोष हूँ। बेकार में अपना दिन बर्बाद करता था, समय बर्बाद करता था और बेकार की कोशिशों में अपने को खपाए डाल रहा था। जब सभी लोग इसको दोष दोषी मान ही लिए हैं तो क्या ज़रूरी है इसको अपने आप को निर्दोष बताना। बेकार में अपने समय को बर्बाद कर रहा था और दिन ब दिन ये कमज़ोर होता गया। गांव के आवारा छोकरे अब मज़ा लेने के लिए रस्सी का किस्सा सुनाने के लिए कहते, जैसे किसी अभियान से लौटे सिपाही को अपने लड़ाइयों का किस्सा सुनाने को कहा जाता है। उसका दिमाग अब अक्सर भटकने लगा था। अब होशेक होशेकम का दिमाग भटकने लगा था। दिसंबर का अंत आते आते उसने बिस्तर पकड़ लिया। दिसंबर ख़त्म होते होते होशिकम जो है ना बिस्तर पकड़ लिया था, बहुत ही कमज़ोर हो गया था। जनवरी के शुरुआती दिनों में उसकी मौत हो गई। मरने के पहले तक वह सन्निपात में भी अपनी बेगुनाही का दावा करता रहा और यह दोहराता रहा कि रस्सी का एक टुकड़ा, रस्सी का एक टुकड़ा, देखिए ये रहा मौसियू मेयर, रस्सी का टुकड़ा। मतलब मरते दम तक वो अपने बेगुनाही का दावा करते रहा था होशिकम। और आखिर में जनवरी के शुरुआती दिनों में इसकी मौत हो गई। लेकिन सभी लोग इसको दोषी ठहराते रहे और दोषी मान लिए थे। तो यहाँ पर इस कहानी का तो दी एंड हो जाता है, कहानी ख़त्म हो जाती है, लेकिन इस पूरी कहानी से, इस पूरे चैप्टर से हमें एक सीख ज़रूर मिलती है कि जब इंसान के प्रति लोगों के अंदर एक दृष्टिकोण बन जाता है ना, तो वो दृष्टिकोण कभी चेंज नहीं हो सकता है। जब आपके प्रति लोगों ने अपना एक दृष्टिकोण बना लिया है कि आप दोषी हैं, तो फिर आप हज़ारों लाखों बार बोल ले, लोगों का दृष्टिकोण चेंज नहीं होने वाला है। तो यहाँ पर एक सीख ज़रूर मिलती है कि अगर आपके बारे में कोई दूसरा व्यक्ति एक दृष्टिकोण बना लिया है कि आप गलत हैं, तो आप उसकी नज़रों में गलत हैं। अब वो दृष्टिकोण कभी नहीं बदलने वाला है। और आप में, आप जो है ना इस चीज़ में अपना समय बर्बाद ना करें, मतलब लोगों को पकड़ पकड़ कर ये बताने की कोशिश ना करें कि मैं निर्दोष हूँ, मैं निर्दोष हूँ, मैंने ये नहीं किया है, मैंने वो नहीं किया है। इसमें सिर्फ समय बर्बाद होगा, जिस तरह होशिकम का हुआ। काश होशिकम जो है ना अपना समय बर्बाद नहीं करता, मतलब कि लोगों को पकड़ पकड़ कर ये बतलाने के बजाय कि मैं निर्दोष हूँ, वो अपने आप को निर्दोष साबित करने में अपने समय को लगाता, तो शायद ये निर्दोष साबित हो भी गया रहता। लेकिन इसने अपने अपने समय को बर्बाद किया, लोगों को पकड़ पकड़ कर अपनी कहानी सुनाने लगा, अपना समय बर्बाद किया। फाइनली यहाँ पर आप लोगों का चैप्टर नंबर वन कंप्लीट हो जाता है और हर एक लाइन में आप लोगों को पढ़कर बताई हूँ, हर एक पॉइंट कवर कराई हूँ और मुझे पूरा विश्वास है कि इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़कर नहीं आएंगे, क्योंकि आप लोग को पता होना चाहिए कि पूरी कहानी आप लोग के सामने मैं प्रत्येक लाइन को पढ़कर आप लोगों को बताई, एक भी पॉइंट नहीं छूटा है, तो आप लोग एक भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आइएगा, ठीक है ना। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। पूरी कहानी आप लोगों को कैसी लगी, समझ में आया कि नहीं, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक फटाफट कर दे। कैसा लगा आप लोगों को वीडियो, अच्छा लगा ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।